हाय, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं The Lallantop. और एक बार फिर शुरू हो गया है हमारा प्रोग्राम Social List. हो सकता है ये आज हमारा आखिरी शो हो, क्योंकि लंबी छुट्टी के बाद लौटे हमारे दोस्त वरुण ने कहा कि आज कैमरा तेरा भाई चलाएगा। अब देखते हैं वो मुझसे कैसे दुश्मनी पूरी करता है। सबसे पहले जान लेते हैं आज सोशल मीडिया पर क्या चला, कहां रंगों पर हंगामा हुआ, किसने माफी मांगी, कौन गिरा कौन उठा। जानते हैं आज के दिन का एजेंडा। Kapil Mishra ने माफी मांगी, आप वालों ने चलाया MaafiMishra। शौचालय के रंग पर भड़के सपाई, कहा शेम ऑन पीयूष गोयल। नेताजी ने कहा ऊपर वाला गिराना जानता है, अगले ही पल मंच गिर पड़ा। और इंडियन हैकर्स ने पाकिस्तान के साथ बहुत बड़ी चुंगी कर दी है। और पिक ऑफ the day में आपको दिखाएंगे कैसे नौकरी मिलने के बाद एक लड़की खुशी से नाच पड़ी और वीडियो वायरल हो गया। लेकिन उस सबसे पहले सोशल मीडिया के आज के दिन के मुख्य समाचार। अमन बैंसला का नाम आज फिर चर्चा में रहा। दिल्ली के इस युवा व्यापारी की आत्महत्या के बाद आरोप लगे हरियाणवी गायक सुमित गोस्वामी और नेहा जिंदल पर। आज ही सुमित गोस्वामी के घर के बाहर फायरिंग की खबर भी आई। सोशल मीडिया पर छाई रही तस्वीरें। आज डीएनडी पर अमन बैंसला को न्याय दिलाने के लिए दो किलोमीटर लंबा जाम लगाया गया। हैशटैग वगैरह चले, भारी भीड़ उमड़ी, वहां की तस्वीरें और न्याय मांगते हुए ट्वीट काफी नजर आए। वायरल है ब्लैक पैंथर का वीडियो। कमाल बात यह है कि वीडियो भारत का है। गाड़ी चली, सड़क किनारे ब्लैक पैंथर नजर आया। वीडियो फॉरेस्ट के अफसरों ने डाला तो वायरल हो गया, लेकिन लोकेशन नहीं बताई गई है, कहां का है ये नहीं बताया गया। कहा जा रहा है कि शिकारियों से बचाने के लिए इसका पता नहीं बताया गया होगा। वायरल है फ्रांस बीहेडिंग। फ्रांस में पैगंबर मोहम्मद का कार्टून दिखाने पर एक टीचर की हत्या पर शुरू हुई बहसें अभी थमी भी नहीं थी कि फ्रांस के नीस में नोट्रे डेम चर्च के पास तीन लोगों की चाकू से हमला करके हत्या कर दी गई। वहां के मेयर के हवाले से हमलावर के अल्लाह अकबर चिल्लाने की बातें आईं, जिसके बाद ट्विटर पर भी धर्मों को लेकर कई तरह की बातें चली। लेफ्टिस्ट क्या लिखेंगे ऐसे ट्वीट आए, फ्रांस के साथ सॉलिडेरिटी के ट्वीट आए, अल्लाह अकबर भी ट्रेंड होता नजर आया। अब बढ़ चलते हैं आज के दिन के बड़े ट्रेंड्स की ओर। पहली खबर जुड़ी है सॉरी Kapil Mishra से। कभी आम आदमी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के अब के नेता Kapil Mishra ने जब कभी आम आदमी पार्टी छोड़ी थी तो एक फैंसी सा आरोप लगाया था। कहा था कि सत्येंद्र जैन ने दो करोड़ रुपए की रिश्वत दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को दी है। सत्येंद्र जैन ने 2017 में मानहानि का मुकदमा कर दिया। अब करीब तीन साल के बाद Kapil Mishra ने बिना शर्त के माफी मांग ली है। आम आदमी पार्टी ने इसका अर्थ बताया कि Kapil Mishra तब झूठ बोल रहे थे, उनके पास कोई सबूत नहीं थे वगैरह वगैरह। इसके बाद आम आदमी पार्टी का IT cell और उनके समर्थक सीधा पिसान लेकर भूतपूर्व आम आदमी पार्टी के इस नेता पर जा चढ़े। मीमबाजी हुई, बताया गया कि जब आरोप लगाए थे तब ये दिखते थे ऐसे, और जब सबूत मांगे गए तो उनका कुछ ऐसा हाल हुआ। जब भी माफी मांगने की बात आती है, वीर सावरकर का नाम ट्विटर ट्रोल्स लेने लगते हैं। एक बार फिर उनका नाम लिया गया। Kapil Mishra की तुलना वीर सावरकर से की गई। यह भी याद दिलाया गया कि कैसे Kapil Mishra ने आरोप लगाया, उसके बाद फेमस होकर भाजपा ज्वाइन कर ली। मेरे मुंह से निकल गई वाले बच्चे को भी याद किया गया, उसके मीम भी चले। जनता देश के गद्दारों से माफी दिलवाएंगे सारों से, ऐसे वर्ड प्ले भी करते मिली। बढ़िया है, माफी मांगने से कोई छोटा नहीं हो जाता है। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में रेलवे हॉस्पिटल के शौचालयों पर लगी रंगीन टाइलें अब विवाद का विषय बन गई हैं। दरअसल इन टाइल्स का कलर और उनका अरेंजमेंट ऐसा है जो Samajwadi Party के झंडे से मैच करता है। सपा वालों ने इसको अपना अपमान समझा और इस बात पर भड़क गए, कहा कि ऐसा जानबूझकर किया जा रहा है। अब हुआ क्या, भाजपा को दोष दिया जाने लगा। कहा गया कि पीयूष गोयल इसको हटवाएं, नहीं तो यह माना जाएगा कि ये उन्होंने ही कराया है। कुछ ने दूषित मानसिकता कहा, कुछ ने एकदम अलग बात कही कि क्या करना, सपा का प्रचार ही तो हो रहा है। कुछ ने कहा इस हिसाब से तो रंग खत्म हो जाएंगे। लोगों ने यह भी कहा कि रंग तो प्रकृति का दिया हुआ है, किसी भी रंग से शौचालय को रंगा जा सकता है, इसमें क्या गलत है। मामला चूंकि रेलवे से जुड़ा है इसलिए ShameOnYouPiyushGoyal चला। इसमें सही खेल गए वो बच्चे जिन्होंने राजनीतिक ट्वीट्स के बीच कंप्लीट एएलपी ट्रेनिंग वाले हैशटैग और पोस्ट भी डाल दिए। और इस सब के बीच रेलवे वालों का जवाब आता है कि ये टाइल्स तो वहां पहले से ही लगी हैं और विवाद अब हो रहा है। और उन्होंने स्वच्छ भारत अभियान की बात की और कहा कि आइए सब मिलकर देश को साफ सुथरा बनाते हैं। और अब आपको दिखाते हैं आज का सबसे वायरल वीडियो। Mashkoor Usmani कांग्रेस के उम्मीदवार हैं Darbhanga जिले के जाले विधानसभा सीट से। एक वीडियो में कह रहे थे कि लोकतंत्र में लोग जानते हैं कि किसको कब उठाना है और किसको कब गिरा देना है। जैसे ही ये बोले मंच भर भर आ गया। अब चूंकि हम तो वो लोग हैं जो किसी के गिरने का मजाक उड़ाते नहीं हैं, लेकिन इस वीडियो में मंच गिरने की टाइमिंग ऐसी थी कि बड़ी कॉमिक सिचुएशन बन गई। वैसे आपको बता दें वीडियो तीन दिन पहले का है, वो वायरल अब हुआ है। एक बार फिर से ये वीडियो देखिए।
चुनने का मौका मिलता है और लोकतंत्र में लोग जानते हैं कि किसको कब उठाना है और किसको कब गिरा देना है।
अब दिखाते हैं पड़ोसी पबलू पाकिस्तान के साथ हुई गुच्ची। पाकिस्तान से एक वीडियो वायरल होना शुरू हुआ है और दावे ये किए जा रहे हैं कि एक वेबिनार चल रहा था उनका, जूम की मीटिंग थी, तो वहां भारतीय हैकर घुस गए, हनुमान जी का भजन और राम जी के भजन ये सब चला दिए। अब पाकिस्तान साइड क्या हुआ कि वक्त, जज्बात और हालात बदल गए, खिसियाहट फैल गई। ज्यादा डिटेल्स तो नहीं मिली, लेकिन स्क्रीन पर जो होता दिखा वो काफी मजेदार है, वो देखिए आप।
Let me mute everyone except. Uh, I knew that this will happen.
And if they empower them, if they, if they empower them, if they empower them economically, then that power is used to crush the will of the people of Jammu and Kashmir. So a sanctions movement.
Social list में अब बारी है पिक ऑफ द डे की, जहां हम आपको कोई अच्छा सा अकाउंट, कोई आपको अच्छा सा चैनल हैंडल वगैरह बताते हैं, कोई वायरल हो रही तस्वीर या वायरल हो रहा अच्छा सा वीडियो भी आपको दिखाते हैं। फिलहाल वायरल है एक वीडियो इंस्टाग्राम पर डकारा स्पेंस नाम की यूजर ने डाला था, जो अब खूब चल रहा है। साथ में एक कहानी से डाली है कि मैंने इस लड़की को नौकरी दी और उसका रिस्पॉन्स ये था। क्यूट सा मोमेंट है, उसका वीडियो वायरल है, आप भी देखिए। बाकी आज के Social List में इतना ही। इस शो का क्या होगा वो वरुण की मर्जी पे डिपेंड करता है। अब ये शो आज लेट होता है, बिना ऑडियो के जाता है, जाता नहीं, क्या कुछ होता है। कल 10 बजे मिलेंगे तो देखेंगे। तब तक के लिए मैं चला, बाय बाय।